दोस्तों, ये वीडियो आपके सूखते हुए, मरते हुए, भूरे पीले हो चुके एलोवेरा प्लांट को फिर से एक बार हरा भरा घना करने की ताकत रखता है। बस आपको करना यह है कि इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका एक और नई वीडियो पर और gardening in pot YouTube channel पर। इस वीडियो में हम जानेंगे गर्मियों के दिनों में या फिर बारिश के दिनों में हमने अपने एलोवेरा प्लांट को कैसे हरा भरा रखना है, क्या केयर करनी है। फिलहाल आप देख सकते हैं मेरे इस एलोवेरा प्लांट के पोट में जो है काफ़ी अधिक खरपतवार उग चुका है, जिसके चलते एलोवेरा प्लांट की ग्रोथ बहुत अधिक धीमी पड़ गई है। प्लांट की लीव्स पीली होने लगी हैं, ग्रीनरी खत्म हो रही है और टिपाट से पत्तियां जो है ड्राई हो रही हैं। और इस खरपतवार की जड़ें भी आप देख सकते हैं ड्रेनेज होल से बाहर निकलने लगी हैं। कुछ समय अगर हमने इस खरपतवार को और रखा इस पोट में तो प्लांट जो है धीरे धीरे पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। तो अभी हमने गर्मियों के दिनों में या फिर रेनी सीजन में खरपतवार को कभी भी पोट में पनपने नहीं देना है। जितनी जल्दी हो सके खरपतवार को हमने ख़त्म करते रहना है। इस खरपतवार की वजह से ड्रेनेज होल धीरे धीरे बंद हो जाएगा, वाटर लॉकिंग की समस्या आएगी और रेनी सीजन में जब वाटर लॉकिंग की समस्या आएगी तो प्लांट की जड़ें सड़ जाएंगी। तो इसलिए रेनी सीजन हो या समर सीजन हो, खरपतवार को आप जितनी जल्दी हो सके उखाड़ कर फेंक दीजिए। तो चलिए हम जल्दी से खरपतवार को जो है निकाल देते हैं। तो पहला ज़रूरी काम हमने कर दिया है, खरपतवार को पोट में से निकाल दिया है। और जो ड्रेनेज होल है, अगर हल्का फुल्का ब्लॉक नज़र आ रहा हो तो आप किसी भी लकड़ी आदि की हेल्प से जो है ड्रेनेज होल को भी खोल दें। और मैंने ये जो प्लांट है आप देख सकते हैं छोटे से गमले में लगा रखा है। ये पोट जो है मात्र छः इंच बड़ा पोट है मिट्टी का। तो हमने जो है पहला ज़रूरी काम कर दिया है, खरपतवार निकाल दिया है। दूसरा ज़रूरी काम ड्रेनेज होल को भी खोल दिया अच्छे से। और अब जो नीचे की सूखी पत्तियां हैं हम उनको भी हटा देते हैं। अब बात करते हैं गर्मियों के दिनों में गमले में लगे एलोवेरा प्लांट को कितनी धूप वाली जगह पर रखना है। आप गर्मियों के दिनों में तीन से चार घंटे की मॉर्निंग सनलाइट में रखिए एलोवेरा प्लांट के पोट को, और मिट्टी में हल्की नमी हमेशा बरकरार रखें। कभी भी मिट्टी को पूरी तरह से सूखने ना दें, थोड़ा-थोड़ा पानी हर रोज़ प्लांट में देते रहें। ऐसा करने से प्लांट हरा भरा रहेगा। और यदि आपका प्लांट पूरी तरह से सूख गया है, भूरा पीला हो गया है, तो आप सप्ताह भर के लिए पूरी तरह से छायादार जगह पर रख दें और मिट्टी में जो है हल्की नमी को बनाकर रखें। प्लांट जो है तीन से चार दिन में ही फिर से हरा भरा होने लगेगा। अब बात करते हैं रेनी सीजन की। तो रेनी सीजन में आपको एक तो खरपतवार बिल्कुल भी नहीं रखना है पोट में, और जो है प्लांट को आप रेनी सीजन में फुल डे की सनलाइट में भी रख सकते हैं, फिर पार्शियल सन में भी रख सकते हैं।
और जो है मिट्टी में हल्की नमी को बनाकर रखना है। रेनी सीजन में तो वैसे भी मिट्टी में गीलापन हमेशा रहता है, बस ड्रेनेज होल को जो है खोल कर रखना है, कभी ड्रेनेज होल को ब्लॉक नहीं होने देना है। ये है दोस्तों अपडेट। जब हमने इसमें से खरपतवार निकाला था, ड्रेनेज होल को खोला था और जो मैंने केयर टिप्स बताई थी उनको जब मैंने फॉलो किया तो उसके बाद का ये रिज़ल्ट है लगभग डेढ़ महीने के बाद का। अभी आप देख सकते हैं प्लांट काफ़ी बड़ा हो गया है, काफ़ी घना हो गया है और प्लांट की लीव्स की मोटाई भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है। और अभी जो है प्लांट इतना अधिक घना हो गया है कि छोटे से पानी देने में भी दिक्कत आ रही है, प्लांट को पानी देते नहीं बन रहा है। तो अभी मैं क्या करने वाला हूँ, नीचे की जो लीव्स हैं एलोवेरा की, इनको मैं तोड़कर हटा दूँगा जिससे कि थोड़ी जगह बन जाए और पानी देते बने। तो अभी मैंने जो है एलोवेरा प्लांट की जो नीचे की लीव्स थी, जो मिट्टी से टच हो रही थी, उनको मैंने हटा दिया है और आप देख सकते हैं अब काफ़ी स्पेस बन गया है। अब हम आसानी से इसमें पानी भी दे पाएंगे। तो ये हमने काम किया है और यही काम हम आगे भी करते रहेंगे एलोवेरा प्लांट की अच्छी ग्रोथ के लिए, प्लांट को हरा भरा रखने के लिए। एलोवेरा प्लांट दोस्तों चाहे बड़े पोट में लगा हो चाहे छोटे पोट में लगा हो, प्लांट हमेशा अच्छी ग्रोथ करते रहेगा तब तक जब तक प्लांट की जो है रूट बाउंड नहीं हो जाती हैं। तो मेरे इस प्लांट की जो अभी तक रूट बाउंड नहीं हुई है, छोटे से पोट में लगा, लेकिन ग्रोथ काफ़ी अधिक हो चुकी है। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.